Baghpat के दोघट थाना क्षेत्र में पुरानी रंजिश के चलते हत्या की कोशिश का मामला सामने आया है, जहां पर एक लाख के इनामी बदमाश कुख्यात हप्पू ने अपने गैंग के सदस्यों के साथ मिलकर गंगनोली गांव के प्रधान के घर पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। जानकारी के मुताबिक कुख्यात हप्पू की इनामी बदमाश प्रमोद राठी के साथ किसी बात को लेकर विवाद चल रहा था, जिसके चलते बदमाश हप्पू ने पहले प्रमोद को मौत के घाट उतार दिया, लेकिन अब उसके परिवार के सदस्यों को जान से मारने के लिए उनके घर पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी और मौके से फरार हो गए। इस दौरान मृतक प्रमोद के परिजनों ने घर में छिपकर अपनी जान बचाई। घटना की सारी वारदात सीसीटीवी में कैद हो गई है। फिलहाल पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं इनामी बदमाश हप्पू पुलिस की गिरफ्त से फिलहाल बाहर है, जिसे गिरफ्तार करने के लिए टीम गठित कर दी गई है।
महिला प्रधान है, उसके घर पर हमला हुआ था। तत्काल एसओ ने पहुंचकर दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया था और उसके द्वारा चार अभियुक्तों के विरुद्ध तहरीर दी गई है, जिस पर मुकदमा पंजीकृत है। दो अभियुक्तों को जेल भेज दिया गया है।